क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले पूर्व कप्तान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर के लिए आज का दिन सबसे खास है। ये रिकॉर्ड अपने नाम किया था। हालाकि इस मुकाबले में भारत को हार जहननी पड़ी थी। सचिन ने 200 टेस्ट में पुल 51 शतक जबकी 463 वंडे में 89 शतक जमाए हैं। जम कर चला था। सचिन तेंदुलकर ने 77.55 की स्ट्राइक रेट में 157 गेंदों पर 12 चौकी और एक छक्य की मदद से सबसे ज्यादा 114 रन बनाए थे। ये उनका सौवा और उनके करियर का आखरी शतक था। वही विराट कोहली ने 80.48 की स्टाइक रेट से 82 गेंद पर 54 की मदद से 66 रन बनाए थे। इस मामले में सुरेश रेणा भी पीछे नहीं रहे। उन्होंने 68 गेंद पर 5 चौके और 2 चक्य की मदद से 51 रन बनाए थे। जबाब में खेलने उतरी बांगलादेश की टीम 4 गेंद शेश रखते हुए 5 विकेट की नुकसान पर लक्ष हासिल कर लिया था। तमीन इकबाल ने सबसे ज़्यादा 70 रन बनाए थे। जबकि जहुसल इसलाम ने 53 रन बनाए थे।